नमस्कार, मैं हूं विवेक और आज के इस वीडियो में हम लोग भक्तिकाल और आर्थिक तथा सामाजिक परिदृश्य टॉपिक पर चर्चा करेंगे। यहाँ हम भक्तिकाल का आर्थिक परिदृश्य और सामाजिक परिदृश्य जानेंगे। यहाँ हम चर्चा करेंगे कि भक्तिकाल के दौरान आर्थिक स्थिति कैसी थी और सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की थी। हम लोग Hindi sahitya ka itihas कर रहे हैं, जिसमें अभी तक हमने आदिकाल पूरा कंप्लीट कर लिया है विस्तार से। इसके बाद भक्तिकाल कर रहे हैं, जिसमें भक्तिकाल का नामकरण और काल विभाजन हो चुका है। भक्तिकाल का राजनीतिक परिदृश्य हमने देख लिया है और अब यहाँ भक्तिकाल का सामाजिक और आर्थिक परिदृश्य हम देखने जा रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं।
जब किसी युग की, किसी काल विशेष की आर्थिक और सामाजिक स्थिति पर प्रकाश डाला जाता है तो वहाँ हमें क्या देखना चाहिए, वहाँ हम क्या पाते हैं या फिर क्या देखते हैं। तो यहाँ पर हम उस समय की शासन व्यवस्था पर नज़र डालते हैं जो आर्थिक स्थिति को निर्मित करने में सहायक होता है, सामाजिक स्थिति को बनाने में सहायक होता है। और शहरी समाज को देखते हैं, शहर कैसे थे, व्यापार कैसा था, गांव में क्या स्थिति थी, लोग गरीब थे, अमीर थे, जाति व्यवस्था कैसी थी। तो ये सारी चीज़ें जब हम जानते हैं तब हम एक युग की, एक काल विशेष की आर्थिक एवं सामाजिक स्थिति को बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम समझने जा रहे हैं भक्तिकाल की आर्थिक एवं सामाजिक स्थिति, इसकी पृष्ठभूमि पर हम चर्चा करेंगे। तो हम पाते हैं यहाँ पर आकर, हमने पिछले वीडियोज़ में इसकी राजनीतिक व्यवस्था पर चर्चा कर ली थी कि राजनीतिक परिदृश्य कैसा था भक्तिकाल के दौरान। अब यहाँ पर हम वही चीज़ देखेंगे कि भक्तिकाल के दौरान आर्थिक परिदृश्य और सामाजिक परिदृश्य कैसा था। तो यहाँ हम पाते हैं कि केंद्रीकृत शासन व्यवस्था स्थापित हो चुकी थी, तुर्क आ चुके थे, यानी कि सल्तनत की स्थापना हो चुकी थी। उसके बाद मुगलों की स्थापना हुई, मतलब सल्तनत से मुगल तक हम पाते हैं कि एक केंद्रीकृत व्यवस्था रही। और कई बार तो ऐसा हुआ लगभग संपूर्ण भारत ही एक छत्र के अधीन रहा, एक शासक के अधीन रहा। और तुर्कों के द्वारा भारत में शासन कायम करने से लेकर शाहजहां तक के राजनीतिक इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण तथा केंद्रीकृत शासन व्यवस्था हमें देखने को मिलती है। तुर्कों के पतन और मुगल साम्राज्य के स्थापित होने के बीच कुछ वर्षों को छोड़ दें तो पूरा उत्तर भारत केंद्रीकृत शासन व्यवस्था के अधीन रहा, यानी कि संपूर्ण उत्तर भारत दिल्ली से कंट्रोल होता था, या फिर जो भी मुगलों या सुल्तानों की राजधानी रही वहां से कंट्रोल होता था।
और यहाँ पर शासन व्यवस्था में बात करते हैं तो हम गाँव में खुद मुकद्दम, पटवारी जैसे अधिकारी पाते हैं जो भू राजस्व वगैरह की वसूली का काम करते थे, गांव की देख रेख का काम करते थे, सिपाही होते थे। तो ये सारे अधिकारी वहाँ पर पाए जाते हैं। और जो तुर्कों ने प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित की वह आगे चलकर आगे के परवर्ती शासकों द्वारा भी अपनाई गई, क्योंकि यह उत्तम व्यवस्था थी। शहरी समाज, शहर और व्यापार की बात करें अगर हम, शहरी समाज कैसा था, व्यापार कैसा होता था, तो तुर्कों के आने के बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन होता है वह हम देखते हैं कि दिल्ली, आगरा, इलाहाबाद, बनारस जैसे शहरों का उदय और विकास होता है। कई ऐसे शहर होते हैं जो पहले से विद्यमान हैं, वो अपनी विकास की चरम परिणति पर पहुंचते हैं। और कई कई ऐसे शहर होते हैं जैसे आगरा, इन नए शहरों का निर्माण भी होता है। हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि आगरा जो है सिकंदर लोदी द्वारा बसाया गया था। आगे बढ़ते हैं तो ये जो नए शहर बसे या फिर पुराने शहर जो विकसित हुए, ये आगे बढ़कर आगे चलकर व्यापार के प्रमुख केंद्र बन गए। शहरों के साथ साथ छोटे-छोटे कस्बों का भी उदय हुआ। जब शहर बने तो उसके आसपास छोटे-छोटे कस्बे भी बन गए। व्यापार के माध्यम से गांव, कस्बे और शहरों से संबंध स्थापित हुआ और जो गांव और शहरों के बीच जो अलगाव की स्थिति थी, जो खाई थी, वह धीरे-धीरे पटने लगी। इसी काल में हम देखते हैं सूफी संत जो है इस खाई को पाटने में अहम भूमिका निभाते हैं। वो एक शहर से दूसरे शहर, एक गांव से दूसरे गांव घूमते रहते थे। तुर्कों के साथ नई तकनीकियां भी भारत में आई, जैसे चरखा, रहेट, कागज, कुतुबनुमा और समय सूचक उपकरण, घुड़सवार सेना, ये सारी चीज़ें हमें तुर्कों के साथ भारत में देखने को मिलती हैं। नहीं तो जो भारत के शासक होते थे वो घोड़ों का प्रयोग कम करते थे, हाथियों का प्रयोग अधिक करते थे। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर नई तकनीकी का प्रभाव हो जाता है, कागज़ का प्रयोग होने लगता है। इसी दौरान चरखे के आने से वस्त्र उद्योग में बढ़ोतरी हो जाती है, तो इससे व्यापार बढ़ता है, उद्योग बढ़ता है। कारीगर की क्षमता बढ़ने से वस्त्र उद्योग भारत का सबसे बड़ा उद्योग बन जाता है इस दौरान। इसी काल में धुनकी भी आ गई। धुनकी के आने से रुई की धुनाई में जो है काफ़ी मदद मिली और यह कार्य तेज़ी से बढ़ने लगा। आगे देखते हैं नील एवं अन्य वनस्पति रंजकों से अनेक चमकीले रंग बनाए जाने लगे। इस तरह देखें तो वस्त्र उद्योग से भारी संख्या में लोगों को रोजगार मिला। ऐसा कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक के कारखाने में चार हजार रेशम कर्मी थे।
जो भिन्न भिन्न प्रकार के पोशाकों और वस्त्रों की बुनाई और कसीदादारी करते थे, मतलब उसमें कढ़ाई वगैरह किया करते थे, उसका निर्माण करते थे। और कबीर का भी संबंध इसी व्यवसाय से है, कबीर भी जो है यही सारी चीज़ें बनाते थे। और आगे बढ़ते हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत निर्माण हुए, जैसे जीटी रोड का निर्माण हुआ, शेरशाह सूरी ने करवाया, ग्रैंड ट्रंक रोड जिसे कहते हैं। और ये जो सड़कें बनवाई गई, इसके आसपास सरायें बनाई गई ताकि व्यापारियों के आवागमन में सुविधा हो सके। जगह जगह चुंगियाँ बनवाई गई ताकि कहीं लूट खसोट ना हो सके, पुलिस की आवा पुलिस की गश्त बढ़ाई गई। तो ऐसे कार्य हुए यहाँ पर। राजनी की घटनाओं को रोकने के लिए विशेष कानून बनाए गए। पीछे हमने बात की थी कि अगर कोई दुकानदार कम तौलता था कुछ उसके लिए भी नियम था। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं तुर्कों से लेकर मुगल काल तक उत्तर भारत में देसी व्यापार के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी यहाँ पर बढ़ता है, उसमें भी वृद्धि होती है। यहाँ से सूती वस्त्र का निर्यात बहुत बड़े पैमाने पर होने लगता है। भारत में ऐसे बहुत से बंदरगाह थे जहाँ से विभिन्न देशों से व्यापार होता था। भारत दक्षिण पूर्वी एवं पश्चिम एशिया के कई देशों को चीनी, चावल आदि खाद्य पदार्थों को निर्यात करता था। इस पूरे दौर में व्यापार और उद्योग में काफ़ी वृद्धि हुई, जिसके परिणाम स्वरूप व्यापारी समुदाय आर्थिक रूप से काफ़ी संपन्न हो गया। यानी कि व्यापारिक समुदाय जो था, वो जो व्यापारी थे वो काफ़ी धनी हो गए, धनाढ्य हो गए इस काल में। लेकिन जब हम ग्रामीण समाज की बात करते हैं, अगर हम ग्रामीण समाज में चीज़ें देखते हैं तो हम पाते हैं कि जो ग्रामीण समाज था वहाँ सामंती व्यवस्था थी, भू राजस्व आधारित व्यवस्था थी। गांव में किसानों की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, जैसे शहरों में व्यापारियों की थी वैसी स्थिति बिल्कुल नहीं थी गांव में। किसान जो थे वे अच्छा उपजाते तो थे, लेकिन उसका एक भारी भाग चला जाता था कर के रूप में, तो उनके पास जो है अपने खाने के लिए भी कई बार नहीं रहता था। इस इसके चलते लगातार अकाल पड़ते रहते थे। और वस्त्र उद्योग वगैरह का निर्माण हुआ था, वस्त्र उद्योग चल रहे थे, लेकिन फिर भी जो है तंगी गांव में थी। तुलसी ने इस पीड़ा को अपनी कविताओं में सजोया भी है। जैसे हम देखते हैं कि खेती ना किसान को भिखारी को ना भीख बलि, बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सीधे मान सोच बस, कहा एक एकन सो कहाँ जाई का करी। यहाँ पे औरंगजेब कालीन स्थिति का वर्णन यहाँ पर तुलसीदास जी ने किया है अपनी पंक्तियों के माध्यम से। इन पंक्तियों के माध्यम से हम उस काल की स्थिति का अंदाज़ा अनुमान लगा सकते हैं।
और जाति व्यवस्था, जाति व्यवस्था, क्योंकि अगर हम सामाजिक स्थिति देख रहे हैं जाति व्यवस्था भी देखना अनिवार्य हो जाता है। जाति व्यवस्था की बात जब हम करते हैं तो ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास हिंदू धर्म को कर्मकांड के माध्यम से एकीकृत करने की कोशिश हुई। जाति व्यवस्था विद्यमान रही। जाति और सामाजिक रीति रिवाज की दृष्टि से हिंदू स्मृतिकारों ने ब्राह्मणों को समाज में ऊंचा स्थान देना जारी रखा, यानी कि जब तक हिंदू शासक थे वे ब्राह्मणों को उच्च स्थान पर प्रतिस्थापित करते रहे। लेकिन उसके बाद जब तुर्क आ जाते हैं तो थोड़ा सा इनकी स्थिति खराब हो जाती, क्योंकि जो राज दरबारों में ब्राह्मणों का बोलबाला था वो अब तुर्कों का हो जाता है, मौलवियों का हो जाता है। और आगे बात करते हैं तो प्रजा की रक्षा के लिए शस्त्र धारण करना क्षत्रियों का कर्म बताया गया है, ये सब चीज़ें वहाँ देखने को मिलती हैं। हालांकि जब मुगल काल आ जाता है तो इसकी उतनी महत्ता नहीं रह जाती। और शूद्रों का कर्तव्य वही जैसे प्राचीन काल से देखते चले आ रहे हैं वही स्थिति रही। उनका कर, कर्म जो था वो दूसरी जातियों की सेवा करना ही बताया गया। तुर्कों, ईरानियों, अफगानों और भारतीय मुसलमानों में एक दूसरों के साथ वैवाहिक संबंध नहीं होता था, यानी कि जो तुर्क होते थे वो भारतीय मुसलमानों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं करते थे। तो इस प्रकार की स्थितियाँ थी। मुसलमानों में श्रेष्ठता की भावना थी। पारस्परिक विवाह का धार्मिक निषेध और एक साथ बैठकर भोजन न करने के कारण हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सामाजिक मेल मिलाप अधिक नहीं हो पाता था। यानी कि जैसा हम आज भी देखते हैं कि जो छुआछूत था, जो सामाजिक एक तरीके से अलगाव था, वो सब यहाँ पर विद्यमान था। और लेकिन इन प्रतिबंधों के बावजूद हिंदू और मुसलमानों के बीच सामाजिक संपर्क ठीक-ठाक था। जैसे हम देखते हैं अकबर के शासनकाल में बीरबल, टोडरमल जैसे दरबारी कवि मिलते हैं, दरबारी लोग मिलते हैं जो उनके साम्राज्य में अच्छे पदों पर प्रतिस्थापित थे। भक्ति आंदोलन की कृष्ण मार्गी धा-, धारा में कई मुसलमान भक्त भी हमें मिलते हैं जो इन सभी सीमाओं को तोड़ते हुए नजर आते हैं, जो सामाजिक सीमाएं बनी हुई थी उसको तोड़ते हुए नजर आते हैं। जाति व्यवस्था का विरोध नाथों और सिद्धों ने भी किया और आगे चलकर कबीर ने भी इसका विरोध किया, किया कि जो है जो पाहन पूजे हर मिले तो मैं पूजूं पहाड़, घर की चकिया को न पूजे पीस खाए संसार। तो यहाँ पर हिंदू आदियों का विरोध है। जे तू बाभन बाभनी का जाया, तेयान बाट होई काहे ना आया। आगे जैसे अरे इन दोन राह न पाई, हिंदुअन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई। तो कबीर जो है दोनों पर तंज करते हैं।
ये जो कवि हुए समाज सुधारने का काम किए, समाज को जोड़ने का काम किए, जो उनकी खामियां थी उसको बताने का काम किए। तो इस प्रकार भक्ति काल में सामाजिक और आर्थिक स्थिति रही, व्यापार रहा, शहर रहा, गांव रहा। यहाँ पर हमने इस पर चर्चा की। अगले लेक्चर में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे धार्मिक परिदृश्य कैसा था और दार्शनिक पृष्ठभूमि क्या थी, दार्शनिक परिदृश्य कैसा था, दर्शन क्या था। वहाँ हम शंकराचार्य पर बात करेंगे और जो विभिन्न वहाँ पर बन गए थे, वाद बन गए थे, मत बन गए थे, उस पर बात करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो हेल्पफुल रहा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि जैसे ही लेक्चर्स अपलोड हों आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।